Hello students, welcome to Magnet Brains. मेरा नाम है सुरभि तिवारी और हम पढ़ रहे हैं class 7 के Science सब्जेक्ट का chapter number 13 motion and time. Well, last class में हमने इंट्रोडक्शन देखा कि मोशन क्या होता है और टाइम क्या होता है, ठीक है। इसके अलावा हमने एक क्विक रिवीजन भी किया था कि मेजरमेंट क्या है, राइट। अब हम पढ़ेंगे हमारा नेक्स्ट टॉपिक जिसका नाम है स्टैंडर्ड यूनिट्स। वेल, जब हमारे पास स्केल नहीं था, जब हमारे पास इंच टेप नहीं था या वेटिंग मशीन नहीं थी, तो हम किस तरह से यूनिट्स को मेजर करते थे? पहले लोग अपने फुट का इस्तेमाल करते थे लंबाई को जानने के लिए या लेंथ को मेजर करने के लिए। अगर उन्हें किसी रास्ते पर जाना है तो वो अपने साथ वाले को ये बताते थे कि 10 कदम की दूरी पर आ, दूसरा घर है या 40 कदम की दूरी पर है। मतलब फुट स्टेप के द्वारा वो अपना लंबाई को मेजर किया, मेजर करते थे। ओके, लेकिन क्या ये तरीका सही है? नहीं, ये तो इम्प्रॉपर वे हो गया, क्योंकि कोई व्यक्ति बड़ा है, कोई इंसान छोटा है, तो जिसके जो लंबा इंसान होगा उसके पैर लंबे लंबे होंगे, तो इसलिए वो जो स्टेप्स लेगा वो भी बड़े बड़े होते हैं, तो इसलिए वो मान लीजिए 10 कदम में पहुंच जाएगा। जो छोटा है वो क्या करेगा, उसको हो सकता है कि 20 स्टेप्स लगें, ठीक। तो ये तरीका तो प्रॉपर नहीं था। तो फिर क्या किया गया, फिर लोगों ने लेंथ को मेजर करने के लिए इंच टेप और फिर बहुत सारे तरीकों का यूज़ किया, ठीक। लेकिन अब वर्ल्ड वाइड हर जगह अलग-अलग यूनिट्स का यूज़ होने लगा, ठीक। तो जिसकी वजह से जो इम्पोर्ट एक्सपोर्ट है उसमें कुछ प्रॉब्लम आती थी या फिर प्रॉपर तरीके से कोई एक सही सिस्टम नहीं बैठ पा रहा था, ठीक है। तो इस चीज़ को दूर करने के लिए 1960s में एक जनरल कॉन्फ्रेंस में क्या किया गया, एक जनरल कॉन्फ्रेंस में एक कॉमन सिस्टम बनाया गया। उस कॉमन सिस्टम में ये डिसाइड हुआ कि all over the world uniformly हम एसआई सिस्टम का यूज़ करेंगे। एसआई सिस्टम का फुल फॉर्म क्या होता है? एसआई सिस्टम का फुल फॉर्म है सिस्टम इंटरनेशनल द यूनिट्स। ये एक फ्रेंच का वर्ड है, इसलिए इसको द यूनिट्स हम प्रोनाउंस कर रहे हैं। ओके, तो इसके सिस्टम के बनने के बाद ऑल ओवर द वर्ल्ड एक चीज़ डिसाइड की गई कि हम एसआई सिस्टम का जितना ज़्यादा हो सके यूज़ करेंगे, ठीक। तो एसआई सिस्टम में क्या किया गया, वहाँ पर ये डिसाइड किया गया कि जो लेंथ है अगर हमें उसको मेजर करना है तो हम उसे मीटर में मेजर करेंगे, ओके। और अगर वेट है, मास है, तो हम उसे किलोग्राम में मेजर करेंगे। अगर टाइम है तो उसे सेकंड्स में मेजर करेंगे और जो टेम्परेचर है उसे हम केल्विन में मेजर करेंगे। ऐसा ही सिस्टम में ऐसे ही बहुत सारी 7-8 और यूनिट्स हैं जिनको डिसाइड किया गया कि हम यही यूनिट्स यूज़ करेंगे, ताकि क्या हो सके, एक यूनिफॉर्मिटी बनी रहे हर जगह। अगर हमें कुछ इम्पोर्ट एक्सपोर्ट भी चीज़ें करनी है तो आसानी से ये जो चीज़ है सामने वाला जो व्यक्ति है वो समझ पाए कि सेंटीमीटर्स में है, किलोज़ में है। नहीं तो क्या होता है, हर जगह अलग-अलग अगर यूनिट्स होती है तो हमें पहले उन यूनिट को समझना पड़ता है और हमारी यूनिट के अकॉर्डिंग हमें उनका कन्वर्जन करना पड़ता है। तो ये प्रॉब्लम ना हो, इसीलिए स्टैंडर्ड यूनिट्स बनाई गई। इन स्टैंडर्ड यूनिट्स की मदद से हम सही सही बिल्कुल अप्रोप्रिएट लेंथ को मेजर कर सकते हैं, वेट को मेजर कर सकते हैं, टेम्परेचर को मेजर कर सकते हैं और टाइम को मेजर कर सकते हैं। वेल, तो क्या सिर्फ ऐसा ही सिस्टम ही है जो कि वर्ल्ड वाइड है? इसके अलावा भी बहुत सारे सिस्टम्स हैं। जैसे आ, सबसे पहले अगर मैं आपको एसआई सिस्टम के अलावा बताऊं तो जो दूसरा सिस्टम है वो है एफपीएस। ओके, अब अगर आप एफपीएस को ध्यान से देखोगे तो एफ का मतलब होता है फुट, ठीक है, पी का मतलब होता है इसमें पाउंड्स, ओके, एंड जो एस है उसका मतलब होता है सेकेंड्स, ठीक। इसी तरीके से जो दूसरा नेक्स्ट है सीजीएस सिस्टम। ओके, सीजीएस का मतलब होता है सी से, C stands for centimetre, G stands for gram and S stands for seconds, ठीक। इसके अलावा जो थर्ड सिस्टम और यूज होता है वो होता है M K S system. Okay, तो एम के एस सिस्टम जो है उसमें हम एसआई यूनिट में जो भी हमारे मेजरमेंट्स होते हैं या जो स्टैंडर्ड यूनिट्स होती हैं वही एम के एस सिस्टम में भी यूज़ की जाती हैं। ओके, तो ये तो थी हमारी स्टैंडर्ड यूनिट्स, वो जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हमें समझना कि स्टैंडर्ड यूनिट्स क्या होती है। तो एक बार मैं आपको इन शॉर्ट बता देती हूँ। स्टैंडर्ड यूनिट का मतलब होता है कि जो कि स्टैंडर्ड पूरी तरीके से सारे वर्ल्ड में एक जैसा यूज़ किया जाए, ठीक है। तो हम जनरली एसआई यूनिट का यूज़ करते हैं। एसआई यूनिट को फिर से हम बता देते हैं, लेंथ के लिए हम मीटर का यूज़ करते हैं, मास के लिए या वेट के लिए हम किलोग्राम का यूज़ करेंगे और टाइम के लिए हम सेकेंड्स का यूज़ करेंगे। ओके, अब आप ये देखेंगे कि जो टाइम है वो चाहे एम के एस हो, चाहे एफ पी एस हो या सी जी एस हो, हर जगह हम सेकेंड में ही टाइम को यूज़ करते हैं, ठीक। वेल, अब हम पढ़ेंगे हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है measurement of time. हमने स्टैंडर्ड यूनिट्स कंप्लीट किया, अब हम सीधे आ जाते हैं measurement of time के लिए, ठीक। वेल, टाइम एक ऐसी चीज़ है, ठीक है, जिसको हम ना तो महसूस कर सकते हैं ना देख सकते हैं, सिर्फ हम उसका एनालिसिस कर सकते हैं। जैसे अगर मुझे किसी चीज़ की लेंथ निकालनी है तो मैं उसको देख पाती हूँ और मैं उसको मेजर आसानी से कर सकती हूँ किसी स्केल की मदद से या इंच टेप की मदद से या फिर जो भी मेरे पास मेजरिंग डिवाइस है। अगर मुझे वेट लेना है तो वेट को भी हम मेजर कर सकते हैं, हम उसको हम उठा करके देख सकते हैं, हाँ भाई इतना भारी है। लेकिन क्या टाइम को आप देख पाते हो? नहीं, टाइम का सिर्फ हमें एनालिसिस करना होता है, ठीक है। सो टाइम का जो एनालिसिस है वो रिस्ट वॉच के बनने से पहले किस तरह से किया जाता था ये अभी हम आगे पढ़ेंगे। उससे पहले क्यों ना हम इसके एसआई यूनिट देख लें। वेल, जैसा मैंने आपको बताया था जो टाइम है उसकी एसआई यूनिट होती है क्या? सेकेंड्स, राइट। हम एसआई यूनिट क्या लेते हैं टाइम की? सेकेंड्स लेते हैं, ठीक है।
लेकिन आपने कभी अपनी मेडिसिन के बॉक्स में देखा होगा, उसमें लिखा होता है, जो टाइम लिखा रहता है मेडिसिन को यूज़ करने का, ईयर्स में लिखा रहता है। कई बार आपके जो कोल्ड ड्रिंक्स हैं उसमें लिखा रहता है कि बेस्ट बिफोर सिक्स मंथ या बेस्ट बिफोर टू मंथ लिखा होता है, तो वहाँ पे टाइम किस में हो गया, मंथ में हो गया। कई जगह डेज में आपकी जो ब्रेड वगैरह रहती है उसमें डेज में आपको दिया होता है कि भाई दो तीन दिन के अंदर, इस टाइम के अंदर आपको इसे ख़त्म करना है। तो जो टाइम है इसको हम सेकेंड के अलावा मिनट्स में, आवर्स में, डे में, ईयर में, ठीक है, इन सभी में मेजर कर सकते हैं। तो कैसे कर सकते हैं, चलिए देखते हैं। वेल, अगर आप इस चार्ट को देखें, ठीक है, तो हमें पता है, अगर नहीं पता है तो हम जान लें कि जो एक मिनट होता है, ठीक है, वो किससे मिलकर बना होता है, 60 सेकेंड से। मतलब जब पूरा घड़ी का 60 सेकेंड कवर हो जाता है तो क्या बनता है, वन मिनट। ओके, अगर आपसे कोई पूछे how many seconds are there in one minute, ये आपको ऑलरेडी आप प्रीवियस क्लास में पढ़ चुके हैं, बट एक छोटा सा रिवीजन ज़रूरी होता है हर चीज़ का। तो वन मिनट के अंदर कितने सेकेंड्स होते हैं, सिक्सटी सेकेंड्स होते हैं। इसी तरीके से हम आर को निकाल लेंगे, तो आर किससे बनेगा, मिनट से मिलकर के बनेगा। तो सिक्सटी मिनट्स मतलब वन आवर, ठीक है। इसी तरीके से अगर हम आर को ट्वेंटी फोर आवर को काउंट करें तो ट्वेंटी फोर आवर क्या होता है, वन डे के बराबर, ठीक है। इसी के बाद अगर डे की बात कर रहे हैं तो 365 डेज मिलकर के क्या बनाएंगे, आपका वन ईयर बनाएंगे। ये आप बिल्कुल नोट डाउन कर लीजिए अपने उसमें, ओके। देन टेन ईयर को कहते हैं हम वन डिकेड, ठीक है। डिकेड आपने कई जगह यूज किया होगा वर्ड, इसका मतलब क्या होता है, ten year. One decade equals to ten year. Similarly one century मतलब होता है टेन डिकेड्स, या फिर हम इसको क्या कह सकते हैं, क्योंकि वन डिकेड होता है टेन ईयर्स, तो टेन डिकेड क्या कहलाएगा आपका, हंड्रेड ईयर, ओके। इसी तरीके से नेक्स्ट हम निकालेंगे सेंचुरी। सेंचुरी किसको कहते हैं, वन मिलियन या फिर वन थाउजेंड ईयर्स, ओके। तो ये होता है आपका commonly used units of time. ये आपको बहुत अच्छे से ध्यान में रखनी है, क्योंकि आगे अगर आप जब हम कुछ क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे उसमें हो सकता है सेकंड्स आपको टाइम में, टाइम की जो यूनिट वो सेकंड ना दिखे, इसके अलावा हमें क्या दिख सकती है, मिनट या फिर आवर, ओके। अब ज़रा ये सोचिए कि जब रिस्ट वॉचेस नहीं थी तो फिर एंशिएंट टाइम में लोग किस तरह से टाइम को मेजर करते थे। वेल, क्या आप ये डायग्राम देख पा रहे हैं? पहले के ज़माने में जब हमारे पास घड़ियाँ नहीं होती थी तो हम सैंड क्लॉक, सन क्लॉक या सन डायल का यूज़ करते थे। ये किस तरह से काम करती थी, चलिए थोड़ा सा हम इसको जान लेते हैं, ठीक है।
वेल, इसमें क्या होता है कि अपर चैम्बर में सैंड होती है, ठीक है, जो कि धीरे धीरे इस तरह से गिरती है कि लोअर चैम्बर तब तक जब तक फिल होगा, तब जब पूरी तरीके से ये फिल हो जाएगा तो ये वन आवर को रिप्रेजेंट करती थी, ठीक है। अब इस इस तरह से ये लोग जानते थे कि भाई वन आवर कैसा होता है। अब ये तो मैं फिर भी थोड़े बाद की बात बता रही हूँ जब ये सैंड क्लॉक बनी। अब इसके पहले सोचिए कि जब बिल्कुल लोग इस दुनिया में नई नई दुनिया बनी थी, लोग समझना शुरू हुए थे, तो किस तरह से ये टाइम का एनालिसिस करते होंगे। वेल, लोगों ने ये देखा कि हर दिन सुबह सूरज उगता है और शाम को डूब जाता है, फिर रात हो जाती है। फिर ये रिपीटेशन उन्होंने कई बार महसूस किया, तो इससे निकल कर आया डे का कॉन्सेप्ट कि भाई कोई दिन नाम की या डे भी कोई चीज़ होती है, ठीक है। फिर उसके बाद मून की पोजीशन से, मून के शेप से कि जब फुल मून होता है उसके बाद एक नया मंथ शुरू होगा, ठीक है। तो इस मून के कॉन्सेप्ट से समझ में आया उन्हें महीने या मंथ का कॉन्सेप्ट, ठीक है। फिर आई ईयर की बात, उन्होंने देखा कि भाई हर बार जो सीज़न है वो चेंज होता है, ठंडी गर्मी बरसात आने के बाद फिर से ठंडी आती है, ठीक। तो इस तरह से जो उनको दिमाग में आया कि भाई जो अर्थ है वो एक कंप्लीट रोटेशन करती है सन का, जिसकी वजह से ईयर कंप्लीट होता है, ठीक। तो अब ये मोटे मोटे तौर पर उन्हें साल, महीने, डेज, ईयर, मंथ और डे के बारे में तो कंफर्म हो गई जानकारी। लेकिन अब ये जो डे है उसमें भी क्या होते हैं, बहुत सारे इंटरवल्स होते हैं, ठीक है। तो इन इंटरवल्स को आइडेंटिफाई करने के लिए फिर बाद में क्या किया गया, सैंड क्लॉक का यूज़ किया गया, ठीक है। ये जो सैंड क्लॉक्स होती हैं इनका यूज़ हम बेसिकली क्या कर, किस लिए कर सकते हैं, सिर्फ आर को आइडेंटिफाई करने के लिए करते हैं, ठीक है। लेकिन अगर मुझे और छोटे इंटरवल्स पे जाना है तो फिर ये सैंड क्लॉक वहाँ पर यूज़ नहीं होती थी, ठीक है। फिर उसके बाद और ज़्यादा टाइम को डिवाइड करने के लिए, भाई काम को और ज़्यादा बेहतर करने के लिए ज़रूरी था कि हम और टाइम को वन आवर के जो बीच का टाइम है उसको और छोटे हिस्सों में डिवाइड कर सकें। तो फिर हम जो हमारे एंशिएंट टाइम के लोग थे उन्होंने क्या बनाया, उन्होंने बनाया सन डायल, ठीक है। सन डायल बेसिकली किस तरह काम करता है, आप जैसा डायग्राम में देख पा रहे हो, ये जो ऑब्जेक्ट है, ठीक है, जब सन की रेस इस पर पड़ती है, ठीक है, तो शेडो शैडो बनती है। इस शेडो के हिसाब से जिस पर भी वो जिस भी नंबर पर जाती थी उससे हम आइडेंटिफाई कर लेते थे कि क्या टाइम हो रहा होगा, ठीक है। अब इस ये जो सन डायल है, ठीक, इसके साथ ड्रॉबैक ये है कि सिर्फ जब आपका सन रहेगा तभी काम करता है, अंधेरे में तो कोई सन नहीं है तो फिर उस टाइम पर हम कोई भी टाइम को आइडेंटिफाई नहीं कर सकते थे, ठीक है। तो फिर इसके साथ साथ क्या हुआ कि इससे हमें आ, बहुत ज़्यादा एकदम प्रिस्क्राइब्ड टाइम नहीं मिल पाता था। तो फिर क्या हुआ, हमारे जो इंडिया में महाराजा जय सिंह द्वितीय थे या महाराजा जय सिंह टू थे, उन्होंने एक ह्यूज सनडाइल का निर्माण करवाया, ठीक है, जो कि टाइम को मेजर कर सकता है। आप इसको कहाँ देख सकते हैं? दिल्ली में जंतर मंतर में आप इसको आसानी से देख सकते हैं जा करके, ठीक है। जब आप वहाँ पर जाएंगे तो आप खुद महसूस करेंगे कि हर एक मिनट में जो सन की पोजीशन है वहाँ पर शेडो जो है वो चेंज होती है, ठीक है। तो इसकी मदद से हम टू सेकेंड तक का जो मिनिमम टाइम है वो मेजर कर सकते हैं, ठीक है। ये सनडाइल्स जो हैं और भी बहुत सारी जगह पर लोकेटेड हैं। जैसे अगर मैं बात करूँ तो आपको जयपुर, वाराणसी, उज्जैन, मथुरा, इन सभी जगह पर इस तरीके के सनडाइल मिल जाएंगे, ठीक है। अब ये जो सनडाइल है, जैसा मैंने आपको बताया, दो सेकेंड तक का मिनिमम आपने को टाइम बता सकता था, ठीक है। लेकिन सनसेट के बाद तो हम इसको यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। तो भाई इस सबको प्रॉब्लम हमारे उस टाइम पर तो रही ही होगी कि हम प्रॉपर टाइम को नहीं मेजर कर सकते थे। तो फिर क्या किया गया, फिर आई बात हमारे साइंटिस्ट गैलीलियो गैलीली की, ठीक है। अब इनकी क्या, इन्होंने क्या किया, इनकी मदद से हम ये जो इस तरीके के पेंडुलम वॉचेस हैं वो हम बना सके, इनको हम यूज़ कर सकें, ठीक है। कैसे? एक्चुअल में एक बार वो चर्च में बैठे हुए थे, ठीक है। उन्होंने देखा कि जो एक लैंप है वो एक लंबे से धागे से इस तरह से लटका हुआ है, ठीक है। वो इस तरह से, जिस तरह से ये पेंडुलम घूम रही है ना, ठीक है, इस तरह से रोटेशन करके वापस आता था, ठीक है। उन्होंने देखा कि हर बार जब भी वो रोटेशन कर रहा है, जब भी वो घूम करके आ रहा है, तो जिस पॉइंट से घूमा था उसी पॉइंट पर वापस आ रहा है, ठीक है। फिर उन्होंने महसूस की अपनी हार्ट बीट। उन्होंने ये पाया कि हर ऑसिलेशन पे same number of heart beats उनकी पल्स जो है वो बज, मतलब साउंड कर रही थी, ठीक। अब उन्होंने फिर से गौर किया तो हर बार के ऑसिलेशन में same number of heart beat थी, मतलब हर बार जो भी जो लैंप रोटेट कर रहा था वो बिल्कुल एक जैसा रोटेट कर रहा था। फिर उनके दिमाग में कुछ आया, उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया। उन्होंने क्या किया, अलग-अलग जो जिससे वो चीज़ लटकी हुई थी, जो पेंडुलम जिस धागे से लटका हुआ था उसकी लंबाई को उन्होंने बढ़ाया, ठीक है। कभी छोटा करके देखा, कभी बड़ा करके देखा, और हर बार उन्होंने पाया कि जितनी बार भी ये जो पेंडुलम अपनी जगह से मूव करती है वो बिल्कुल सेम टाइम पे करती है। सेम टाइम का मतलब मान लीजिए छोटा है, इतना बड़ा उन्होंने अगर आ, जो धागा था या वायर था वो जो लिया हुआ है वो बिल्कुल सेम टाइम पर अपने आ, उस पर पोजीशन पर आ जा रहा है। जब इतना बड़ा लिया तो उसके ऑसिलेशन उन्होंने चेक किए कि हर बार बिल्कुल सेम पोजीशन पर वो वापस आ रहे हैं। तो इस कॉन्सेप्ट से उन्होंने बनाई इस तरीके की वॉचेस जिसको हम पेंडुलम वॉचेस कहते हैं, ठीक है। सो उन्होंने जैसे ही डिस्कवर किया, he discover that if a mass hang from a fixed point is made to swing freely, it always complete one to and fro motion in exactly same time. तो एक ही टाइम पर जितने भी मोशंस हैं वो एग्जैक्टली सेम टाइम पर कंप्लीट होते हैं। ठीक है, अब thus this movement is periodic motion and can therefore use to measure time. तो इसका मतलब कोई भी चीज़ जो कि बार-बार रिपीट होती है, एक जैसी होती है, उसे हम पीरियोडिक टाइम कहते हैं। ओके, और यही पीरियोडिक जो टाइम है या जो पीरियोडिक मोशन है उसकी मदद से हम क्या मेजर कर सकते हैं, टाइम। क्योंकि मैंने आपको सबसे पहले एक डेफिनेशन बताई थी, कोई भी कंटिन्यूस या पीरियोडिक जो मूवमेंट होता है उसकी मदद से हम टाइम को मेजर कर सकते हैं। तो उन्होंने यही देखा कि ये जो पेंडुलम है वो बिल्कुल बार-बार रिपीट हो रही है, एक जैसा मोशन कर रही है, इसका मतलब कि हम इसकी मदद से टाइम को मेजर कर सकते हैं। ठीक है, अब सिंपल पेंडुलम कैसी होती है? A simple pendulum consist of a small mass, जैसे कि आप ये बॉल टाइप का जो स्ट्रक्चर देख पा रहे हैं ग्रीन कलर्ड, ठीक है, एक सिंपल मास होता है जिसको हम बॉब कहते हैं, ठीक है, जो कि इस तरीके की स्ट्रिंग या ऐसे धागे जिसकी मैं बात कर रही थी, इस तरीके की स्ट्रिंग के साथ लटका होता है। The other end of the string is tied to a fix support. यहाँ पर ये जो स्ट्रिंग है इसका जो दूसरा एंड है, जैसा आप देख रहे हो, ये किसी और फिक्स्ड पॉइंट से कनेक्टेड होता है। ठीक, अब जब पेंडुलम रेस्ट की कंडीशन पे हो, रेस्ट की कंडीशन मतलब कि रुका हुआ हो, ठीक है, it is in its mean position O, ठीक है, तब वो अपनी किस पोजीशन पर होता है, तब वो होता है अपनी मीन पोजीशन ओ पर। ओके, वन सेकेंड, सो ये कहलाती है मीन पोजीशन। जब वो रेस्ट की कंडीशन पर है या फिर पॉइंट ओ पर है तो हम इसे कहेंगे कि वो रेस्ट कंडीशन पर है। ठीक है, If the bob is given a small push from its position of rest, the pendulum makes to and fro movement about its mean position. जैसे ही हम क्या करते हैं, थोड़ा सा इसको प्रेशर डालते हैं या फिर इसको थोड़ा सा हम इसे पुश करते हैं, तो ये क्या करता है, ये रोटेट होना शुरू कर देगा। ठीक है, the time taken for one to and fro movement. अब टू एंड फ्रो मूवमेंट क्या होता है, जैसे ही आपने इसको पुश किया तो मान लीजिए पहला कहाँ जाएगा, ए की तरफ जाएगा। ठीक है, ए से वापस से ये कहाँ जाएगा, आपके ओ पर होता हुआ बी से अगेन कहाँ पर आएगा, आपके ओ पॉइंट पर। ठीक है, तो इसको क्या कहते हैं, टू एंड फ्रो मूवमेंट। ठीक है, the time taken for one to and fro movement that is O to A to O to B and back to O is always the same. ठीक है, जितनी बार भी ये क्या करेगा, आपने इसको एक बार धक्का दे दिया, एक बार पुश कर दिया, अब क्या करेगा ये, फिर ए की तरफ जाएगा, फिर ओ जाएगा, फिर बी जाएगा, फिर वापस से ओ आएगा। ठीक है, और इस तरह से हर बार ये बिल्कुल एक टाइम पर क्या करेगा, एक जैसा मूवमेंट करेगा। ठीक है, ये लेकिन जो आपकी लेंथ है स्ट्रिंग की वो क्या होना चाहिए, फिक्स्ड होना चाहिए। ऐसा नहीं कि स्ट्रिंग की लेंथ हम चेंज कर दें। अगर आप स्ट्रिंग की लेंथ को चेंज कर दोगे तो ये जो मूवमेंट है ना इसमें भी चेंजेस आ जाते हैं। ठीक है, तो हमें क्या रख-, ध्यान रखना है कि स्ट्रिंग की लेंथ फिक्स्ड हो, एक जैसी हो, और जैसे ही हम इसको जो बॉब है आपका, जो ये जो छोटा सा, अ, सर्कुलर आपको चीज़ दिख रही है इसको हम कहते हैं बॉब। ठीक है, जैसे ही आप इसको छोड़ेंगे, पुश करेंगे, ये एक जैसा मूवमेंट करना शुरू कर देता है और हर बार एक सेम टाइम में ये ए से ओ पर जाएगा, ओ से बी पे जाएगा और बी से वापस से ओ पर आ जाएगा। ठीक, The distance from the point where it is hanged to the center of the bob is the length of the pendulum. अगर मैं आपसे कहूँ कि आपको पेंडुलम की लेंथ बतानी है तो क्या होती है पेंडुलम की length? The distance from the point where it is hang to the centre of the bob is the length. ठीक है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक की जो लेंथ है ये कहलाती है लेंथ ऑफ पेंडुलम। ओके, अगर, अगर हम आगे क्लासेस में पढ़ेंगे वैसे कि जब लेंथ, आ, आपको पेंडुलम की फाइंड आउट करनी है तो कैसे होगी, जहाँ से वो फिक्स है और जहाँ तक उसका मिडिल पॉइंट है बॉब का वो क्या कहलाती है, centre of the bob is the length of the pendulum. Okay, चलिए अब आगे देखते हैं क्या है। One complete to and fro movement of the pendulum is called the oscillation. ठीक है, एक जब पूरा कंप्लीट ये जो रोटेशन कंप्लीट हो जाता है या कंप्लीट मूवमेंट हो जाता है उसे हम इसका ऑसिलेशन कहते हैं। मैं बार-बार ये वर्ड यूज करती हूँ ऑसिलेशन, ऑसिलेशन। तो ऑसिलेशन का मतलब क्या है, one complete to and fro movement of the pendulum is called the oscillation. Okay, the time taken by a pendulum to complete one oscillation is known as time period. ठीक है, आपको ये वर्ड सारे ध्यान में रखने हैं कि ऑसिलेशन क्या होता है। ऑसिलेशन का मतलब होता है one complete to and fro movement of pen-, point pendulum, मतलब जहाँ से वो स्टार्ट हुई है जब पूरा घूम करके वहीं पर आ जाए तो हम उसे ऑसिलेशन कहते हैं। टाइम पीरियड किसको कहते हैं, जब पेंडुलम को एक ऑसिलेशन कंप्लीट करने में जितना टाइम लगता है उसे हम उसका टाइम पीरियड कहते हैं। ठीक है, the time period of the simple pendulum can be changed by changing the length of the string. जैसा मैंने आपको अभी बताया था कि अगर हमें टाइम पीरियड को चेंज करना है तो हम क्या करेंगे, पेंडुलम की जो स्ट्रिंग है उसकी जो लेंथ है उसमें चेंजेस कर देंगे। अगर हम उसे बड़ा कर देंगे या छोटा कर देंगे तो ऑब्वियस सी बात है ये जो टाइम पीरियड है, जितने टाइम में जो बॉब है वो अपनी पोजीशन को छोड़ करके ए से बी घूमता हुआ वापस से ऊपर आ रहा है, उसमें भी चेंजेस हो जाएँगे। Okay, A pendulum of about 25 centimeter length take exactly 1 second for one to and fro movement about its position of the rest. अगर हम 25 सेंटीमीटर लेंथ का पेंडुलम लेते हैं तो वो कितना टाइम लगाता है एक टू एंड फ्रो मूवमेंट करने के लिए, वो लगाता है 1 सेकेंड। ओके, सो ये तो पूरा आपका पेंडुलम का वर्किंग हो गया, ठीक है। इसी की मदद से ये जो प्रिंसिपल है, इसी के यूज़ से हमने किसका इन्वेंशन किया, इसी के यूज़ से हमने बनाई पेंडुलम क्लॉक, ठीक है, जहां पर where the oscillation of the pendulum control the movement of the hands of the clock, जहां पे ये जो पेंडुलम का ऑसिलेशन है वही ये जो हमारी जो क्लॉक के जो हैंड्स होते हैं उनको कंट्रोल करते हैं और उनकी कंट्रोलिंग से हमें एग्जैक्ट टाइम पता चलता है, ठीक है। अगर ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स हो रहा है तो एक शॉर्ट में आपको मैं फिर से बता दूं कि हमारे पास पहले एंशिएंट टाइम में सैंड क्लॉक और वाटर क्लॉक्स होती थी, ठीक है, या सन डायल्स होते थे, जिनकी मदद से हम सिर्फ डे नाइट और कुछ आवर्स को आइडेंटिफाई कर सकते थे और ज़्यादा से ज़्यादा दो सेकंड की वैल्यू को आइडेंटिफाई करते थे, वो भी सिर्फ दिन के टाइम में। रात में क्योंकि हमारे पास सन नहीं होता था तो हम सिर्फ सैंड क्लॉक की मदद से आवर आइडेंटिफाई कर सकते थे, ठीक, लेकिन आवर्स जो हमारे सेकंड्स थे या मिनट्स थे उनको हम आइडेंटिफाई नहीं कर पाते। तो इसके लिए फिर गैलीलियो गैलीली ने क्या किया, एक बार जब वो बैठे हुए थे चर्च में तो उनको उनको पेंडुलम का कॉन्सेप्ट आया। तो हम इस पेंडुलम की पूरी स्टडी इसीलिए कर रहे हैं ताकि हम ये समझ सकें कि किस तरह से हमारी जो रिस्ट वॉचेस थी या फिर जो हमारी पेंडुलम क्लॉक्स थी वो बनी। तो हमने देखा कि जो हमारा पेंडुलम होता है, जो हमारा बॉब होता है, जब आप उसको पुश करते हैं तो वो वापस से एक पूरा पोजीशन में घूम करके एक पूरा ऑसिलेशन कंप्लीट करता है, ठीक है, और हर बार एक जैसा ऑसिलेशन वो कंप्लीट करता है। और इसी पेंडुलम के मूवमेंट से, इसी पेंडुलम के क्लॉक के जो ऑसिलेशन है उनकी मदद से इन हैंड्स को कंट्रोल किया जाता है, जिसकी मदद से हमें एग्जैक्ट टाइम पता चल पाता है, ठीक है। A mechanical wrist watch has a balanced wheel instead of a pendulum. अब हम आपने कभी-कभी अपनी घड़ियों को खोल करके देखा, उसमें कुछ व्हील्स बनी हुई रहती हैं इस तरीके की, ठीक है। तो उन बैलेंस्ड व्हील की मदद से यहाँ पर जो हैंड्स हैं आपके क्लॉक के वो काम करते हैं और हमें टाइम आइडेंटिफाई होता है, ठीक है। आजकल तो इलेक्ट्रॉनिक रिस्ट वॉचेस भी आ, चल चुकी हैं, लेकिन उनका प्रिंसिपल थोड़ा डिफरेंट होता है, ठीक है। इन वॉचेस में एक्चुअल में क्या होता है, क्रिस्टल्स लगे हुए रहते हैं जो कि क्वार्ट्ज क्वार्ट्ज के सब्सटेंसेस होते हैं, ठीक है। एक्चुअल में ये जो क्रिस्टल्स होते हैं, ठीक है, ये बहुत ही फास्ट रेट पर वाइब्रेट होते हैं, ठीक है, जिनकी मदद से हम बहुत छोटे से छोटे टाइम को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, ठीक है। A quartz clock is much more accurate than a pendulum clock, ठीक है, क्योंकि इसमें जो आ, आ, जो हम इसमें क्वार्ट्ज का मटेरियल यूज़ करते हैं, क्योंकि उसका वाइब्रेशन बहुत अच्छा होता है, जिसकी मदद से हम उसमें ज़्यादा एक्यूरेट टाइम दिखा देख सकते हैं as compare to pendulum clock. जैसे कि अगर हम स्पोर्ट्स में अगर हम स्टॉप वॉचेस वगैरह का जो यूज़ करते हैं वो क्वार्ट्ज क्लॉक्स ही होती हैं, ताकि हमें बिल्कुल सेकेंड्स का, बिल्कुल नैनो सेकेंड्स की, अगर आपने नैनो सेकेंड्स और माइक्रो सेकेंड के बारे में भी सुना होगा, ठीक है, वो सारी वैल्यूज़ भी हमें आइडेंटिफाई हो सके। तो इसीलिए हम ये जो वॉचेज़ हैं उनका यूज़, स्टॉप वॉचेस का जो यूज़ है वो स्पोर्ट्स वगैरह में ज़्यादा करते हैं, ठीक है। सो अब आजकल क्या हो चुका है कि डिजिटल वॉचेस भी हम काफ़ी ज़्यादा आप लोगों ने देखा अवेलेबल है, ठीक है, मार्केट में, जो कि स्टॉप वॉचेस की तरह भी हम जिनका यूज़ करते हैं, ठीक। Many of these digital watches do not have hour, minute and second hands. देखिए डिजिटल वॉचेस में आपको सिंपल डिजिट्स में नंबर्स दिख जाते हैं और इसमें आवर, सेकेंड्स और जो आपके मिनट्स हैं उसके हैंड नहीं होते हैं, वो डायरेक्टली आपको क्या करते हैं, डिजिट्स में नंबर शो करते हैं। अब ये कैसे होता है, जब आप आगे गेट्स वगैरह या फिर इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस के बारे में और ज़्यादा एडवांस जब अपन थोड़े और बड़े हो जाएंगे तब हम सीखेंगे कि ये डिजिट्स एक्चुअल में कैसे बन जाती हैं, ठीक है। सो इस पूरे चैप्टर में अभी तक ये जो टॉपिक था, एक बार मैं आपको फिर से उसका क्विक रिवीजन करवा देती हूँ कि आज हमने क्या-क्या सीखा। आज की क्लास में हमने ये देखा कि स्टैंडर्ड यूनिट्स क्या होती हैं, ठीक, और हमने ये पढ़ा कि measurement of time कैसे किया जाता है। तो स्टैंडर्ड यूनिट्स में हमने आपको बताया कि एसआई यूनिट्स का यूज़ स्टैंडर्ड यूनिट की तरह किया जाता है, जिसमें हम लेंथ को मीटर से, मास को किलोग्राम से और टाइम को सेकेंड में मेजर करते हैं। और आप ये सोचेंगे कि और यूनिट्स नहीं होती, और भी यूनिट्स होती हैं, बट फिलहाल हमारे काम की ये तीन यूनिट्स हैं, इसलिए हम इनके बारे में बात कर रहे हैं, ठीक। इसके अलावा अगर हम measurement of time की बात करें तो हमने इसमें ये सीखा कि जब हमारे पास घड़ियाँ, रिस्ट वॉचेस नहीं थी तो फिर हम किस तरह से टाइम को मेजर करते हैं, ठीक है। आप लोगों को इन तीनों चीज़ों को ध्यान से पढ़ना है कि भाई जब हमारे पास वॉचेस नहीं थी तो हम क्या करते थे। तो हमें सैंड क्लॉक के बारे में हमने पढ़ा, हमने देखा सन डायल क्या होता है, ठीक है। इसके अलावा हमने ये देखा वाटर क्लॉक्स कैसी होती हैं। अब और इसके बाद हमने देखा कि किस तरह से पेंडुलम क्लॉक या रिस्ट वॉचेस बनी, ठीक, और ये वर्क कैसे करती हैं, ठीक। अब हम नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे और नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे स्पीड के बारे में कि एक्चुअल में स्पीड क्या होती है और उससे रिलेटेड कुछ हम प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। तब तक के लिए आप magnet brains को फॉलो करें। हमारे पास Kindergarten से लेकर 12th class तक के सभी कोर्सेज मौजूद हैं। तो अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आए तो इसको आप लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और शेयर करना ना भूलें अपने दोस्तों के साथ, क्योंकि साथ में पढ़ने का मज़ा कुछ और ही होता है। तब तक के लिए thank you.